गरीबों का मसीहा लालू यादव था और रहेगा, है भी, आएगा, स्वस्थ होकर सरकार चले।
लालू यादव एक एक ऐसा है जो कभी मरेगा नहीं।
तो हम लोग गंगा जी से तर्पण कर रहे हैं कि अभी ठीक हो जाए। ठीक होके आवेंगे, ज़रूर आवेंगे।
हम लोग गंगा मैया और भगवान से प्रार्थना भी करते हैं कि वह स्वस्थ होकर आएंगे और फिर बिहार में अपना राजनीतिक चमकाएंगे।
एकदम गंगा मैया से तो हम यही कहेंगे कि माता एगो गुदरी के लाल को कम से कम रखो यहाँ बिहार में।
बिल्कुल संभाल लेगा, तेजस्वी संभाला नहीं, संभाल लिया, साजाश साजिश के तहत उसको हराया गया।
नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ, Web Samachar 24x7, मैं देवेंद्र सिंह लड्डू एक बार फिर आए हैं। जी हाँ, लालू यादव बिहार ही नहीं पूरे देश के बहुत बड़े नेता हैं। नेता तो है ही, आरजेडी का बहुत मुखिया बहुत बड़े हैं, लेकिन इधर कुछ वर्षों से वो अस्वस्थ चल रहे हैं। रांची एम्स से दिल्ली एम्स से ले जाया गया है। अब यहाँ के जो गांव बुजुर्ग के जो जनता लोग हैं उनके लिए एक समस्या हो गई है, वो बहुत नाराज़गी चल रहे हैं। ये पहले जाना चाहिए था, अब ज़्यादा तबीयत उनको बिगड़ गई तब लेकर गए हैं। अब देखना है कि इनकी क्या सोच है, क्या लालू यादव स्वस्थ होकर आएंगे बिहार की राजनीति में एक फिर से एक नई चर्चा की उम्मीद होती है या फिर नहीं होती है, या फिर आरजेडी चली जाती है। हम यहाँ के जनता जनार्दन से भी जानकारी लेते हैं कि ये लोग क्या चाहते हैं कि लालू यादव स्वस्थ होकर आए, इस जनता के बीच में आए या फिर नहीं आए। जिनमें से क्या नाम हुआ सर आपका?
मनोरंजन कुमार यादव।
इस समय लालू यादव बहुत अस्वस्थ चल रहे हैं, देश की निगाहें पूरे लालू यादव पर है, क्या कहना चाहेंगे?
जो जन्म लिया है उसे मृत्यु होगा ही, लेकिन कुछ लोग जो बड़े बड़े जो जो हमारे मसीहा हैं उनमें लालू यादव जी जो हरिजन पिछड़ी जाति के लिए जो किया है इतिहास में वो अंकित रहेगा। कोई भी नेता आज तक ऐसा नहीं हुआ कि पिछड़ों के, अति पिछड़ा और दलित हरिजन के लिए खुलेआम मंच पर और सरकार के विरोध में लड़ा और इतनी दूरी तय किया। वो चाहते तो खुद प्रधानमंत्री बनते, लेकिन उसको कहा गया कि नहीं, उन्होंने उसने दो दो प्रधानमंत्री क्रिएट करवाया और इतना बड़ा शक्तिशाली हुआ कि पूरे देश नहीं वर्ल्ड में उनका नाम हुआ लालू यादव के, कि ऐसा नेता नहीं देखा जो गरीब को जड़ी। जब उनकी भाषण शुरू होती थी तो चिनिया बेदाम भाइयों, मुसहर भाइयों, हरिजन भाइयों, आज पासी समाज के जो पीठ का जो दर्द है वो बयान करते थे और चौकी पर बैठ कर के हर घर में बच्चों को क्या करते थे, नहलाते थे और उनकी बाल सफा करते थे कि आप लोग जियो, आप लोगों का राज आया है। और वैसे नेता को ये सफ़ेद पोश और जो बड़े बड़े जो मठाधीश थे, जो मुख्यमंत्री के पद को ऐसा बना दिए थे कि ये गरीब, ये मामूली आदमी का काम नहीं है, ये बड़ा बड़ा पैदाइशी जो है राजा महाराजा जो पैदा होंगे उन्हीं का पुत्र ये राज करेगा, उसको उन्होंने ध्वस्त कर दिया।
और ध्वस्त करने के बाद आज इतनी लड़ाई लड़े सारे साजिश के तहत लालू यादव लालू यादव भ्रष्टाचारी और ये सब नेता एकदम बिल्कुल दूध के धोए हुए ईमानदार है। लेकिन आज देखिए तो एक हज़ार करोड़ में वो जेल में सर रहे हैं, लेकिन दस हज़ार, बीस हज़ार करोड़ का गबन करने वाला आदमी आराम से राजपाट कर रहा है। और ये सारी समाज जानती है, सब कोई देख रहा है। लेकिन क्या कहेंगे, हमको ईसा मसीह को भी बहुत प्रताड़ित किया गया, गुरु गोविंद सिंह के बच्चों को जहां हम खड़े हैं उनको कत्ल किया गया। जो जो समाज के लिए लड़े उनको प्रताड़ित किया, उसको यहीं पर उसको दर्द झेला, और लेकिन आने वाला पीढ़ी उसकी पूजा करेगी। और जो जो कष्ट सहा है वो जिसको उसका वो लालू यादव का एक यातना दिया जा रहा है। और ये लालू यादव का एक विचार है, जो लालू यादव एक एक ऐसा है जो कभी मरेगा नहीं, वो मरेगा नहीं। आई आत्मा शरीर जब भी त्यागना तो बस की बात हम नहीं कहेंगे कि शरीर त्याग वो कब करेंगे, ये ऊपर वाले की मर्जी है। लेकिन अपना उत्तराधिकारी उसने रख दिया है कि घबराओ नहीं, तेजस्वी देखेगा,
लग रहा है कि बिहार को संभाल लेंगे?
बिल्कुल संभाल लेगा। तेजस्वी संभाला नहीं, संभाल लिया, साजा साजिश के तहत उसको हराया गया। अब बिल्कुल आज वो सब लोग मान के चल रहे हैं, ये जितने लोग हैं एक भी आपको तेजस्वी के विरोध में नहीं है, सब लोग तेजस्वी के ही साथ हैं। आज मैं एक चीज़ और भी बता दूं कि ये जो हम लोग बसे हुए हैं, ये हम लोगों को भी लालू यादव का then है। लालू यादव ये शहर के मठाधीश, किला हाउस और ये बड़े बड़े लोग लोगों को बसने नहीं दे रहे थे। उन्नीस सौ तिरानवे में मैं खुद उनकी जब बात हुई और वो जब आए थे और जाके वहाँ सीएम हाउस में बैठे, दोनों डीएम को बैठाया कि हमसे गलती हो गया, ये साले मारवाड़ी और ये बड़े बड़े मठाधीश सब ये इन लोगों को तंग करता है, इन लोगों को तंग करेगा तो उसको हम रहने नहीं देंगे, उसको ध्वस्त कर देंगे। और तब ये लोग बसे हैं यहाँ और सुरक्षित हैं।
क्या लग रहा है तबीयत ठीक होकर वापस वो बिहार आएंगे?
बिल्कुल आएंगे, लेकिन हम ये नहीं कहते, भगवान को हम चैलेंज नहीं करते, लेकिन हम ये कहते हैं कि उनको इतना इतना जो उनका प्रति जो संवेदना, इतना प्रति आज जो इतना सीट आया है, तेजस्वी उनकी छाया है। जब भी कोई होता था तो कहता था लालू यादव जेल का फाटक टूटेगा और लालू यादव छूटेगा, लेकिन कुछ ऐसा है अभी और उनको लगता है कष्ट झेलना है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर। क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम सुरेंद्र यादव हुआ।
बताइए सुरेंद्र जी, क्या लग रहा है, लालू यादव तो अस्वस्थ चल रहे हैं, बिहार की राजनीति बिल्कुल गर्मा गया है, सभी तरह के गर्मा गया है। एक तरफ किसान है मोर्चा का जनसंघर्ष लगा हुआ है, तो दूसरी तरफ बिहार में अपराध के ग्राफ बढ़ता जा रहा है। क्या लग रहा है इस बार, क्या लालू यादव अस्वस्थ के बावजूद तेजस्वी क्या सरकार बना पाएंगे या चला पाएंगे कि नहीं करेंगे?
लालू जी आएंगे दिल्ली से, स्वस्थ होके आएंगे। हम लोग का शुभकामना है। गंगा जी के तीर पर जो है हम लोग प्रार्थना कर रहे हैं। आज हजारों हजार आदमी का आज बैठक हुआ है और हम लोगों का बीच स्वस्थ होकर के आएंगे और सरकार बनाएंगे और सरकार चलेगा। अभी जो सरकार चल रहा है, जो लालू यादव का देन है कि जैसे मानिए कि वो जेल में रख करके आई लोग चोर दरवाज़ा से सरकार बनाया है। हम लोगों का जनसंख्या है यहाँ, वो जनसंख्या के जो है से कि ये लोकतंत्र के हत्या करके सरकार बनाया है। दूसरी बात क्या है कि लालू यादव बिना बिहार जो है वो डगमग डगमग जो हो रहा है, इसी तरह से रह चलते रहेगा। आ ये लोग घींच तीर दोनों करते रहेगा, बसरते रहेगा कि लालू जी आ रहे हैं, आएंगे स्वस्थ होकर के। हम लोग उनके बिना जो है त्रस्त हो रहे हैं। आज जो है से कि कंगन घाट या किला पर के जो समस्या है केवल उन्हीं के चलते है। आज यदि अगर जो पहले थे, ये समस्या पहले भी आया था, वो बैठ करके जो अभी मन्नू भैया बताए, वो बैठ करके समस्या हल किए थे। आज जो है से कि उनका चलते आज समस्या फिर जो है ये सरकार लाया है। ये सरकार जो है से गरीबों का नहीं है, ये गरीबों के जो मसीहा बताता है लोग, ये गरीबों की सफाई करने के लोग जो है से कोई सब प्रोग्राम बनाता है। ये गरीब के यदि अगर जो मानता तो आज जो है से गरीब जो है से झोपड़ी बना के रह रहा है, और यहाँ पार्क बनाने के लिए सोच रहा है। तो ये बड़े बड़े जो है से कि अडानी या अंबानी का ये सरकार है, ये सब ये सब गरीब का सरकार नहीं है। गरीबों का मसीहा लालू यादव था और रहेगा, है भी, आएगा, स्वस्थ होकर सरकार चलाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। चाचा बताइए आप, क्या नाम हुआ?
जी लालू राम बाबू जी।
तबीयत खराब है लालू यादव का, बहुत ज़्यादा तबीयत खराब है,
जी जी बहुत ज़्यादा खराब है तो ईश्वर की अनुकंपा से वो स्वस्थ होके आवे के और उनके उत्तराधिकारी जो अभी तेज tejashwi yadav हैं वो आपको माने यहाँ पर राज चलावेंगे, आज चलावे या कल चलावे। ये धन्यवाद है।
लग रहा है कि ठीक हो जाएंगे।
जी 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 ठीक हो जाएगी।
आप बताइए चाचा।
हाँ ठीक रहेंगे, वो ठीक हो जाए हो जाएंगे तो हम लोग गंगा जी से तर्पण कर रहे हैं कि अभी ठीक हो जाएँ, आगे चलकर कुछ हम लोग का गरीब को क्षमा करेंगे।
आइए ना क्या जी।
आप बताइए,
हाँ ठीक है, ठीक होके आवेंगे, ज़रूर आवेंगे, बहुत उम्मीद है।
है ना, उम्मीद है। आप बताइए चाचा।
एकदम आएंगे, एकदम आएंगे, सब कोई का सहमति के एकदम आएंगे, सब कोई के सहमति के एकदम आएंगे।
जी है, क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम राजनाथ राय हुआ।
बताइए राजनाथ जी, लालू यादव बहुत अस्वस्थ चल रहे हैं, दिल्ली के एम्स अस्पताल में भर्ती है।
वो तब तबीयत खराब होना तो उनका बहुत दिन से चल रहा है, लेकिन वो गए हैं।
हम्म,
हम लोग गंगा मैया और भगवान से प्रार्थना भी करते हैं कि वह स्वस्थ होकर आएंगे और फिर बिहार में अपना राजनीतिक चमकाएंगे। तब तक वो अपना अभी लड़का tejashwi yadav के रख दिए हैं। tejashwi yadav भी ऐसा नहीं है कि उनका उत्तराधिकारी के पद नहीं निभा रहा है, वह अपना भी पद पर बरकरार है।
तो कामना कर रहे हैं कि जल्द स्वस्थ होकर आए।
जी एकदम आएंगे, हम लोग कामना कर रहे हैं, पूरे एकदम गंगा मैया से लेकर के भगवान तक के कामना कर रहे हैं कि वह जल्द स्वस्थ होकर आएंगे।
धन्यवाद। क्या नाम हुआ सर आपका?
रविंदर सिंह।
रविंद्र जी बताइए, लालू यादव बहुत अस्वस्थ चल रहे हैं, बिहार की राजनीति बहुत गर्मा गई है।
देखिए, हम तो ऐसे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, लेकिन लालू जी गरीब के मसीहा हैं।
हाँ हाँ,
हम तो कामना करेंगे कि हमारे प्रदेश देश के नेता हैं, अवश्य स्वस्थ होकर के बिहार के राजनीतिक में सक्रिय हों।
पक्का उम्मीद लग रहा है।
एकदम गंगा मैया से तो हम यही कहेंगे कि माता एगो गुदरी के लाल को कम से कम रखो यहाँ बिहार में।
धन्यवाद। आपका क्या नाम हुआ?
अर्जुन कुमार।
बताइए अर्जुन जी, क्या लग रहा है?
लग रहा है लालू यादव आएँगे स्वस्थ होकर ही।
पक्का लग रहा है?
हंड्रेड परसेंट
पूरे उम्मीद के साथ।
हंड्रेड परसेंट उम्मीद क्या होता है।
चाचा प्रणाम। बताइए चाचा, लालू यादव स्वस्थ चल रहे हैं?
हाँ स्वस्थ होकर लालू जी आवेंगे अंदाज़ है कि हाँ।
हाँ कामना है। धन्यवाद। आप बताइए चाचा, बोलिए भैया, क्या नाम हुआ?
लालू यादव हरेंद्र प्रसाद।
बताइए।
लालू यादव आएँगे और लालू जी ने लोकसभा में भी कहा था कि हमें स्मार्ट सिटी नहीं चाहिए, स्मार्ट गाँव चाहिए। तो आज लालू जी के नहीं रहने के चलते ही ये जो ये साजिश करके जो हम लोग का ज़मीन हड़पने का काम कर रहे हैं, हमारे पंचायत को विलुप्त करने का जो काम कर रहे हैं, ये उनका बेनकाब होगा। हम लोग एकदम एड़ी चोटी से लड़ेंगे। अभी केवल ये तो झांकी है, अभी तो पूरा फिल्म बाकी है। अभी हम लोग बैठक किए हैं, आगे क्या क्या होता है वे देखें। अगर जो नीतीश जी नहीं संभलेंगे तो उनको बहुत महंगा पड़ेगा।
धन्यवाद। आप बोलिए भैया, क्या नाम हुआ?
मैं उमेश कुमार।
बताइए, क्या लग रहा है इस बार?
लालू जी भगवान से प्रार्थना करते हैं कि लालू जी स्वस्थ होंगे, आएँगे फिर। और उनका लड़का भी संभाल रहा है, सौ पर भारी पड़ा है। एक हेलीकॉप्टर इनका था, सौ हेलीकॉप्टर विपक्ष का था, फिर भी सबको मात दे करके आए हैं। चोर रास्ते से जो आ, जो गया फिर वापस जाएगा।
आप बताइए चाचा।
लालू जी हमें पूरी उम्मीद है कि स्वस्थ होकर लौटेंगे। जब वो लौटेंगे तब हम लोग और आंदोलन को तेज करेंगे। ये जो हस्तांतरण का विषय है उनके अनुपस्थिति में हो रहा है, सरकार मनमानी कर रही है। सरकार को मनमानी हम लोग नहीं चलने देंगे। हम लोग यहाँ से हाई कोर्ट तक धरना प्रदर्शन सब कुछ करेंगे। ये सरकार गरीबों को झोपड़ी को हटाना चाहता है। हम लोग गरीब किसान हैं, <coughs> किसी के पास दस कट्ठा ज़मीन है, किसी के पास एक कट्ठा है, किसी के पास दो कट्ठा है, उसको भी ये सरकार हड़पना चाहती है। हम लोग इसको हड़पने नहीं देंगे किसी कीमत में, चाहे जो कुछ भी हो जाए।
मतलब स्वस्थ होकर आएँगे लालू यादव।
स्वस्थ होकर आएँगे।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पर आप देख सकते हैं Web Samachar 24 ऐसे ही लालू यादव के लोग गुणगान रहे हैं, आराधना कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं गंगा मैया से कि लालू यादव स्वस्थ होकर आए, बिहार की राजनीति में एक बार फिर से भूचाल लाए। Web Samachar 24x7 आप देखते रहिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करते हैं। हम आपसे लेते हैं विदा, ऐसे ही अंदाज के साथ में फिर हम आपसे मिलते हैं। तब तक आपसे लेते हैं बाय बाय।